meribhashahindibhasha परिवार में आप सभी का स्वागत है। कक्षा दसवीं हिंदी व्याकरण से हम पढ़ रहे थे padparichay. आज के इस वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करेंगे क्रियाविशेषण पदों का padparichay कैसे दिया जाए। इसके साथ साथ पिछले वीडियोज में हम जान चुके हैं संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया पदों का padparichay कैसे दिया जाए। आशा करती हूँ आपको उनसे संबंधित जानकारी पसंद आई होगी। आइए शुरू करते हैं क्रियाविशेषण पदों का padparichay कैसे दिया जाए। क्रियाविशेषण पद यानी जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को हम क्रियाविशेषण शब्द कहते हैं। इन्हीं शब्दों को जब वाक्य में प्रयोग कर दिया जाता है तो वो पद बन जाते हैं। क्रियाविशेषण परिभाषा की बात करें तो क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रियाविशेषण कहलाते हैं। साथ में क्रियाविशेषण मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं, जिनके बारे में पिछले वीडियो में हम विस्तार से जान चुके हैं। सबसे पहला स्थानवाची क्रियाविशेषण। अगर किसी स्थान से संबंधित विशेषता को बताया जाता है तो वो स्थानवाची क्रियाविशेषण पद कहलाते हैं। जैसे वह अंदर बैठी है, तुम वहाँ बैठो, बच्चे छत पर खेल रहे हैं, आप मेरे आसपास ही रहिएगा। तो यहाँ पर अंदर, वहाँ, छत पर, आसपास, ये सभी शब्द स्थानवाची क्रियाविशेषण शब्द हैं। कालवाची, काल यानी समय, समय से संबंधित जो विशेषता बताई जाती है क्रिया की, वहाँ पर कालवाची क्रियाविशेषण होते हैं। जैसे मैं रोज व्यायाम करता हूँ, तुम हर समय क्यों बोलते रहते हो, वह इन दिनों बहुत खुश है, ट्रेन पाँच बजे आएगी। यहाँ पर रोज, हर समय, इन दिनों, पाँच बजे, ये सभी शब्द कालवाची क्रियाविशेषण शब्द हैं, क्योंकि यहाँ पर समय से संबंधित विशेषता बताई जा रही है। रीतिवाची क्रियाविशेषण शब्द, रीति का अर्थ होता है तरीका, किस तरीके से हमारी क्रिया पूर्ण होती है और किस तरीके से क्रिया की विशेषता बताई जाती है। जैसे इतना धीरे मत चलो, आप जल्दी पहुंचिए, वह अचानक आ गई, अच्छी तरह से देख लेना। इन सभी वाक्यों में धीरे, जल्दी, अचानक, अच्छी तरह से, ये सभी रीतिवाची क्रियाविशेषण शब्द हैं। इसी प्रकार से चौथा प्रकार है परिमाणवाची। परिमाण यानी कि मात्रा के बारे में जहाँ जानकारी दी जाती है वहाँ पर परिमाणवाची क्रियाविशेषण शब्द होते हैं। कल मैंने दावत में खूब खाया, खूब यानी परिमाण की जानकारी दी जा रही है, मात्रा की जानकारी दी जा रही है। आप कम बोलिए, आज तो मैं बहुत दौड़ा, जितनी मेहनत करोगे उतने ही अंक अधिक आएंगे। इन वाक्यों में खूब, कम, बहुत, जितनी, उतने, ये सभी परिमाण की जानकारी दे रहे हैं, परिमाण से संबंधित क्रिया की विशेषता बता रहे हैं, इसलिए परिमाणवाची क्रियाविशेषण शब्द हैं। सबसे पहले हमें अच्छे से क्रियाविशेषण की परिभाषा आनी चाहिए और साथ में उसके प्रकार की पहचान करनी आनी चाहिए। अगर इतना हम कर पाते हैं तो किसी भी वाक्य में क्रियाविशेषण पदों का padparichay देना हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है।
क्रिया विशेषण का padparichay देते समय निम्नलिखित बातों का हमें ध्यान रखना है। सबसे पहले क्रिया विशेषण का भेद बताना है, किस प्रकार का क्रिया विशेषण शब्द है, क्या वो रीतिवाचक है, कालवाचक है, स्थानवाचक है या परिमाणवाचक है। उसके बाद जिस क्रिया की विशेषता बताई जाती है उसके साथ उसका संबंध बताना है। क्रिया विशेषण के padparichay में हमें ज़्यादा विस्तृत नहीं लिखना होता है, दो या तीन शब्दों में हम उसका परिचय दे सकते हैं, क्योंकि बाकी जो हमारे पद थे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, उसमें हमें विस्तार से जानकारी देनी होती थी क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें हमें बतानी होती थी। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। पिताजी बाहर गए, बाहर जो हमारा पद है ये क्रिया विशेषण है। उसके बाद उसका भेद हमें बताना है, स्थानवाचक है, बाहर, अंदर, भीतर, ये सभी स्थान की जानकारी दे रहे हैं। तो जाना, गए, जो जाना क्रिया है उसकी विशेषता है कि बाहर गए हैं, तो क्रिया विशेषण है, क्रिया की विशेषता बताई जा रही है। साथ में स्थान से संबंधित विशेषता है तो स्थानवाचक है, और गए क्रिया के स्थान की विशेषता है। तो जो हमारी क्रिया है उसके साथ संबंध है, क्योंकि क्रिया हमारी गए है तो गए के साथ स्थान की विशेषता बताई जा रही है। दूसरा उदाहरण है, मैं वहाँ कल जरूर आऊँगी, तुम भी जल्दी आ जाना। वहाँ स्थानवाचक क्रिया विशेषण है, आऊँगी क्रिया की विशेषता बता रहा है। कल, कल यानी समय के बारे में जानकारी दी जा रही है, कालवाचक क्रिया विशेषण है, आऊँगी क्रिया की विशेषता बता रहा है। जरूर, जरूर यानी किस तरीके से क्रिया हो रही है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, निश्चय बोधक है क्योंकि यहाँ पर निश्चित जानकारी दी जा रही है और आऊँगी क्रिया की विशेषता बताई जा रही है। जल्दी, ये भी तरीका बता रहा है किस तरीके से क्रिया की विशेषता बताई जा रही है, तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, प्रकार बोधक है, आ जाना क्रिया की विशेषता बताई जा रही है। इस प्रकार से क्रिया विशेषण पदों का परिचय हम दो या तीन शब्दों में बड़ी आसानी से दे सकते हैं। सबसे पहले तो हमें उसके भेद के बारे में पता होना चाहिए और क्रिया के साथ किस प्रकार का संबंध दिखाया जा रहा है उसकी जानकारी होनी चाहिए। क्रिया विशेषण पद भी दो तरह के होते हैं, एक तो मूल क्रिया विशेषण पद होते हैं और एक प्रकार्यात्मक क्रिया विशेषण पद होते हैं। मूल क्रिया विशेषण पद वे होते हैं जो अविकारी होते हैं और पदों की तरह पूरे वाक्य में प्रयोग किए जाते हैं। लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसे पद भी होते हैं जो क्रिया विशेषण नहीं होते, अविकारी पद नहीं होते, लेकिन फिर भी वो कार्य के अनुसार किस तरह से प्रयोग किए जाते हैं, क्रिया विशेषण का कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए, बच्चा वहाँ बैठा है, वह धीरे चल रही है। यहाँ पर वहाँ और धीरे मूल क्रिया विशेषण पद हैं क्योंकि ये अविकारी शब्द हैं और क्रिया की विशेषता बताने के लिए प्रयोग किए गए हैं। बच्चा घर पर बैठा है, वह कार से गई। घर पर, घर यहाँ पर संज्ञा पद है, कार यहाँ पर संज्ञा पद है, लेकिन जिस तरह से हमने इसका प्रयोग किया है ये कार्य किस हिसाब से कर रहा है, क्रिया विशेषण के हिसाब से कर रहा है।
तो जब भी हम वाक्यों में देखते हैं क्रिया विशेषण पदों को तो दो तरीके से इनका प्रयोग हम देखते हैं। एक तो मूल रूप से अविकारी पद होते हैं जो क्रिया की विशेषता बताते हैं, और कुछ संज्ञा पद भी होते हैं जिनको इस तरह से प्रयोग किया जाता है कि पूरे वाक्य में वो क्रिया की विशेषता बताने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। इसलिए padparichay देते समय क्रिया विशेषण के साथ हम मूल क्रिया विशेषण पद भी लिख सकते हैं और परकार्यात्मक क्रिया विशेषण पद भी लिख सकते हैं। लेकिन अगर हम इनको नहीं भी लिखते हैं, सिर्फ क्रिया विशेषण पद लिख देते हैं तो भी हमारा गलत नहीं होगा। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि padparichay देते समय आप कोई विशेष जानकारी देना चाहते हैं या फिर सिर्फ क्रिया विशेषण पद लिखकर उसका आगे परिचय देना चाहते हैं। अगर हम मूल क्रिया विशेषण पद और प्रकार्यात्मक क्रिया विशेषण पद नहीं भी लिखते हैं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आइए कुछ उदाहरणों का अभ्यास कर लेते हैं। सबसे पहला उदाहरण है, आप जल्दी से छत पर पहुंचिए। जल्दी से छत पर, इन दोनों का हमें padparichay देना है। मूल क्रिया विशेषण जल्दी हमारा अविकारी शब्द है और साथ में क्रिया विशेषण का कार्य कर रहा है, तो ये मूल क्रिया विशेषण है। अगर आप मूल क्रिया विशेषण नहीं लिखते, सिर्फ क्रिया विशेषण पद लिखते हैं तो भी आपका सही है। और ये क्रिया के तरीके के बारे में विशेषता बता रहा है, क्रिया किस तरीके से हो रही है, इसलिए रीतिवाचक है। साथ में पहुंचना क्रिया की रीतिगत विशेषता बताने का कार्य कर रहा है। तो इस तरह से क्रिया विशेषण पदों का हम padparichay दे सकते हैं। सबसे पहले उसका भेद बताएंगे। भेद बताने के बाद क्रिया के साथ किस तरह का संबंध है, कौन सी क्रिया की विशेषता बता रहा है, उसके बारे में हम जरूर बताएंगे। दूसरा पद है छत पर। यहाँ पर छत हमारा संज्ञा पद है और संज्ञा पद यहाँ पर क्रिया की विशेषता बताने का कार्य कर रहा है, इसलिए ये प्रकार्यात्मक क्रिया विशेषण है। अगर हम सिर्फ क्रिया विशेषण पद लिखते हैं और बाद में उसका भेद बता देते हैं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। मूल क्रिया विशेषण और प्रकार्यात्मक क्रिया विशेषण आपके ऊपर निर्भर करता है, आप लिखना चाहते हैं या नहीं लिखना चाहते। ये हमारा स्थानवाची है क्योंकि छत यहाँ पर छत पर स्थान के बारे में जानकारी दी जा रही है और पहुंचना क्रिया की स्थान संबंधी विशेषता को बताया जा रहा है। दूसरा उदाहरण है, मैं दो घंटे बाद आता हूँ, तुम यहीं इंतजार करो। दो घंटे बाद, ये हमारा क्रिया विशेषण है और साथ में दो घंटे संख्यावाची शब्द है। यहाँ पर ये अविकारी पद नहीं है, लेकिन कार्य किसके हिसाब से कर रहा है, क्रिया विशेषण के हिसाब से कर रहा है, तो प्रकार्यात्मक क्रिया विशेषण है। समय के बारे में जानकारी दी जा रही है इसलिए कालवाची है और आना क्रिया के समय के संबंध में जानकारी दी जा रही है। दूसरा हमारा पद है यहीं, मूल क्रिया विशेषण है क्योंकि यही हमारा अविकारी शब्द है, स्थानवाची है, स्थान के संबंध में जानकारी दी जा रही है। इंतजार करना क्रिया की स्थान संबंधी विशेषता को बताया जा रहा है।
अगला हमारा उदाहरण है, आप जल्दी चलिए, माँ बहुत देर से इंतजार कर रही है। जल्दी, जल्दी हमारा मूल क्रिया विशेषण है क्योंकि जल्दी हमारा अविकारी शब्द है। रीतिवाचक क्रिया विशेषण है क्योंकि क्रिया किस तरीके से हो रही है, क्रिया के होने के तरीके की विशेषता बता रहा है। चलना क्रिया की रीति संबंधी विशेषता को बताया जा रहा है। बहुत देर से मूल क्रिया विशेषण है, अविकारी शब्द है, कालवाची है, समय के बारे में जानकारी दी जा रही है और इंतजार करना क्रिया की काल संबंधी विशेषता को बताया गया है। इसी प्रकार से कुछ और उदाहरण का अभ्यास हम कर सकते हैं। कल मैंने बहुत खाया। कल यहाँ पर मूल क्रिया विशेषण है, कालवाची है, समय के बारे में जानकारी है और खाना क्रिया की समय संबंधी विशेषता को बता रहा है। बहुत हमारा मूल क्रिया विशेषण है, परिमाणवाची है क्योंकि मात्रा के बारे में बताया जा रहा है और खाना क्रिया की मात्रा संबंधी विशेषता को दर्शा रहा है। वह चलते चलते थक गई। चलते चलते ये हमारा क्रिया विशेषण है। अगर प्रकार्यात्मक आप नहीं लगाते हैं तो सिर्फ क्रिया विशेषण भी लिख सकते हैं। रीतिवाचक है, क्रिया के तरीके के बारे में बताया गया है और थकना क्रिया की रीति संबंधी विशेषता को बताया गया है। बच्चा सोते समय जोर से चीखा। सोते समय क्रिया विशेषण है, कालवाची है और चीखना क्रिया की समय संबंधी विशेषता को बता रहा है। जोर से हमारा क्रिया विशेषण है, रीतिवाचक है और चीखना क्रिया की रीति संबंधी विशेषता को बता रहा है। अगला हमारा उदाहरण है, गाड़ी के चलते ही लाल बत्ती हो गई। चलते ही क्रिया विशेषण है, कालवाची है, हो जाना क्रिया की काल संबंधी विशेषता को बताया जा रहा है। मैं कल दौड़ने गया था। मूल क्रिया विशेषण है, कल हमारा अव्यय शब्द है, कालवाची है, समय के बारे में जानकारी दी जा रही है और जाना क्रिया की समय संबंधी विशेषता को बताया जा रहा है। दौड़ने कारणवाची क्रिया विशेषण है क्योंकि क्रिया विशेषण के प्रकार भी होते हैं और यहाँ पर किस कारण से गया था दौड़ने के लिए, तो कारणवाची क्रिया विशेषण है। अगर आप कारणवाची नहीं लिखना चाहते, सिर्फ क्रिया विशेषण लिखते हैं तो भी सही है। जाना क्रिया के घटित होने के कारण संबंधी विशेषता को बताया जा रहा है। इस प्रकार से जहाँ पर भी क्रिया विशेषण पद आते हैं उनका padparichay बड़ी आसानी से हम दे सकते हैं। सबसे पहले पहचान करनी है क्या ये हमारा क्रिया विशेषण पद है, अगर है तो उसका भेद बताएंगे और साथ में किस क्रिया के बारे में विशेषता बताई जा रही है उस क्रिया के साथ उसके संबंध को भी जरूर बताएंगे। इस तरह से हम अनेक क्रिया विशेषण पदों की पहचान करके उनका बड़ी आसानी से padparichay दे सकते हैं। आप किसी भी व्याकरण की पुस्तक से और उदाहरणों का अभ्यास कर सकते हैं क्योंकि जितना हम अभ्यास करेंगे उतना हमारा टॉपिक और परफेक्ट होता जाएगा। साथ में अविकारी शब्दों में हमने देखा क्रिया विशेषण के साथ साथ संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक पद भी आते हैं। इन सभी का padparichay भी हम ठीक इसी प्रकार से दे सकते हैं। सबसे पहले उसकी पहचान करेंगे, फिर उसका भेद बताएंगे और क्रिया के साथ उसका संबंध बताएंगे। जितने भी हमारे अविकारी पद हैं उन सबका padparichay एक ही तरीके से दिया जाता है।
अगले वीडियो में हम संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक पदों का padparichay कैसे दिया जाता है इसके विषय में चर्चा करेंगे। आशा करती हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी, साथ में आपको समझ में आया होगा क्रिया विशेषण पदों का padparichay हम बड़ी आसानी से कैसे दे सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर पढ़ते रहिए। वीडियो आपको कैसा लगा फीडबैक जरूर दीजिएगा। meribhashahindibhasha परिवार से जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।